मनीषा कभी रंजना की बराबरी कर ही नहीं सकती। रंजना सब गुण संपन्न है, उसको कुछ कहने की जरूरत नहीं होती, उसको सब चीजें पता है कब मम्मी को क्या चीजें चाहिए और क्या चीजें नहीं चाहिए। मनीषा ज्यादातर दिखावा करती है, यही सोच रहे हैं आप लोग। तो आज इसी के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि आंटी जी की उस वीडियो के साथ साथ बहुत सारे लोगों ने नेगेटिव कमेंट मनीषा को भी किए हैं और आंटी को भी किए हैं। तो ये सारे डाउट्स करते हैं क्लियर और करते हैं आज इसके ऊपर बात। तो वीडियो पूरा देखने के बाद ही कमेंट कीजिए। हाँ जी, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है pammi with Taruna. मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। देखिए, कुछ दिन से मैं इनके ऊपर बात नहीं कर रही थी, मैंने सोचा चलो छोड़ो, क्योंकि ऐसा कुछ ऐसे जिनकी वीडियोस में नहीं दिख रहा था, पर ये तो हो ही नहीं सकता कि इनकी वीडियो में ज़्यादा दिन तक controversy हो ही ना। ठीक है, एक दो दिन ये स्किप कर सकते हैं, पर controversy वाला टैग sachin manisha की वीडियो से निकल के आता ही आता है और उसमें जो controversy की जो विलन बनाई जाती है वो आंटी जी बनाई जाती है। देखिए, एक सिंपल से वे में आंटी जी ने ये चीज़ें कही थी कि सुबह आठ बजे मेरी चाय मिली। अगर आंटी जी ये कहती कि मुझे चाय मिल गई है तो कोई इसमें ऐसा होता ही नहीं, प्रॉब्लम ही नहीं होती है ना, क्योंकि आंटी जी ने उसमें लगा दिया सुबह आठ बजे मुझे चाय मिली है और पानी मेरे को जो पोछा लगाने वाली आती है उनसे मैंने दो बार पानी गर्म करके मंगवाया है। तो ये जो टैगलाइन है ना, ये लोगों ने, मैंने अभी अभी कमेंट्स आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ, बहुत ऐसे ऐसे कमेंट्स हैं, आप जाके खुद पढ़ लीजिएगा। और उनकी कौन सी वीडियो है ये मैं आपको अभी बता देती हूँ। जो होता है ना वो सब चीजें साफ पता चलता है। ये देखिए कि कोई नहीं चाहता कि ये सब चीजें इस तरीके से हो, पर ये ऐसे करे बिना मान भी नहीं सकती। क्यों नहीं मान सकते? क्योंकि भैया इनका यही सब है। और चार घंटे पहले वीडियोस अपलोड हुई है जिसका टाइटल ये है, आज मैंने सबके लिए इतना अच्छा खाना बनाया, ये इनका टाइटल है। और काजल और इनकी दोनों की पिक्चर उसमें लगी हुई है थंबनेल के तौर पे, क्योंकि थंबनेल पहले इन्होंने बनाया कुछ और होगा तो वो थंबनेल इन्होंने हटा दिया, इसलिए इन दोनों की ही फोटो इन्होंने लगा दी। तो आपको पता है, हम लोग बोलते हैं तो आप लोग बोलते हो बोलते हो, और वो लोग जो कमेंट में करके एक, क्योंकि आंटी जी को जब रंजना थी, आप लोग कंपेयर नहीं, आप बोलते हो ना कि आप कंपेयर क्यों करते हो आप दोनों को, आप दोनों के बीच में ये सब चीजें क्यों लेके आते हो, तुम्हारी वजह से कलेश होता है घर में, हमारी वजह से कलेश होता है। आप ही बताइए, हमारी वजह से कलेश होता है क्या उनके घर में? कलेश उनकी खुद की वजह से होता है, और वो कलेश नहीं होता है, वो वीडियो के लिए ये सब चीजें होती हैं। एक बात बताओ, हम लोग आपकी लाइफ में इतना इंटरफेयर करते हैं कि हम लोगों के कहने की वजह से आपकी लाइफ में आ, मतलब कलेश होना शुरू हो जाता है। हम लोग तुम्हारी लाइफ में इतना इंपॉर्टेंट है। अरे भैया, जो आपकी बहू है वो आप ही की रहेगी और जो आपकी सास है वो आप ही की रहेगी।
ये लोगों ने ऐसे comment किए, और अगर लोगों के comment तुमने पढ़े मिस मनीषा, अगर आपने लोगों के comment पढ़े तो आपने उन कमेंट्स को डिलीट क्यों नहीं किया? अभी तक भी आपने उन कमेंट्स को डिलीट नहीं किया। controversy तो आप खुद चाहते हो, जब controversy होती है तो फिर आपको लोगों को ऐसे लगता है कि ये सब चीजें ऐसी क्यों हो रही हैं, हम लोगों को टारगेट किया जा रहा है, हम लोगों को आ, सास बहू के बीच में भिड़ाया जा रहा है। फिर कभी तुम रंजना को कंपेयर कर लेते हो अपने आप से, कभी तुम वो चीजें बोल देते हो कि रंजना तुम्हारी कॉपी करती है या फिर तुम रंजना की कॉपी करते हो। तो वो सब चीजें ना, ये एक व्लॉगिंग के तौर पे अगर तुम दिखा रहे हो, अगर तुम नहीं बोलोगे तो ऑडियंस नहीं समझेगी, नहीं सुनेगी। सिंपल सी बात है। व्लॉगिंग में क्या होता है, हम छोटे छोटे पार्ट जब हम कंटिन्यू व्लॉग देखते हैं ना, तो हम छोटे मोटे पार्ट जो हैं उनको हम समझने लगते हैं कि यहाँ पर ये चीजें हुई थी, क्योंकि हम भी एक फैमिली में रहते हैं, हमें भी पता है कहाँ पर कौन सी चीज में उतार चढ़ाव आने वाला है और कौन सी चीजें किस तरीके से हुई है और किस तरीके से नहीं हुई है, ठीक है ना। अभी आपको पता है टिकट वाला पंगा चला था, जिसमें कि आंटी ने सचिन से कहा था कि मुझे टिकट करवा दो अमित किट्टू के यहाँ जाने के लिए। आंटी जी ने क्या, आंटी जी ने तो कहा, क्योंकि भाई एक माँ है, माँ अपने बच्चों से नहीं कहेगी, क्योंकि अगर बच्चे उस चीज में परफेक्ट है तो वो कह सकती है ना, हक है। यहाँ पे माँ कहीं भी गलत नहीं है, पर आपको माँ को ही गलत बनाना था। क्यों? क्योंकि आपको वही विलन दिखती है, सास है इसीलिए विलन है, सास है सास की वजह, क्योंकि सास वाला जो टैग है ना, चाहे लाख अच्छी बन जाएंगी ना, पर ये दुनिया जो सोसाइटी है ये कभी अच्छा नहीं बनने दे सकती। ये तो मैंने देख लिया, ये तो मैंने देख लिया। कभी आपको अच्छे से अच्छा नहीं बनने देगी। आप कुछ अच्छा करने बैठोगे तो आपके लिए कोई वो नहीं है, क्योंकि वो सास है, उसके पीछे सास लग चुका है। ज्ञान देखो कितने अनुभव लोग यहाँ पर ज्ञान देके जा रहे थे। मनीषा के मैंने वीडियो देखे, comment सेक्शन में इतने इतने comment आए हुए थे कि अपनी बेटी को, अपनी बेटी को संस्कार देती तो पता चलता। अच्छा क्यों? क्योंकि पूजा यहाँ पर वीडियोस नहीं दिखाती है, पूजा यहाँ पर वीडियोस अपने ससुराल के साथ प्रॉपर ब्लॉग नहीं बनाती है, तो इसीलिए आपने उन बेटी को भी ट्रोल, मतलब जो वहां है नहीं ना, आप उसके ऊपर भी ट्रोलिंग करेंगे जाके, क्योंकि ये आपका काम है। अगर मैंने वो comment नहीं देखे होते, अगर मैंने उन कमेंट्स को, चलो मैं मान लेती मनीषा ने वीडियो बनाया, उसने अपनी बात रखी, पर उन वीडियो, उन जो कमेंट्स को, वीडियो के कमेंट्स जो आ रखे हैं उनको भी तो डिलीट कर सकती थी ना। पर अगर उन्हें डिलीट कर देती तो और कमेंट्स कैसे आते, अपने आप को अच्छा और सास को बुरा कैसे बनाया जाता? फिर उसके लिए एक वीडियो बनाया जाता जिसमें सफाई दी जाती। सफाई तब ज्यादा अच्छी लगती जब उन कमेंट्स को तुम रिमूव कर चुकी होती। तुमने अभी तक भी उन कमेंट्स को रिमूव नहीं किया। ये देखिए, मैं आपको अभी दिखा देती हूँ, इसमें कमेंट्स ऐसे ऐसे आए हुए हैं, रंजना भी तो लेट उठती थी, उसको तो कुछ नहीं कहा। रंजना भी तो लेट उठती थी, उसको भी तो कुछ नहीं कहा। तीन घंटे पहले किसी ने comment किया है ये, मैं नाम यहां पर नहीं लूंगी। और इतना फर्क क्यों छोटी और बड़ी बहू में?
वैसे मनीषा सबको खुश रखती है, ठीक है। और 80 लाइक आ रखे हैं, एक रिप्लाई है, तो जरा उस रिप्लाई को भी पढ़ लेते हैं। उतना लेट, उतना लेट किसी का मतलब क्या होता है, सारा काम करती है ना टाइम से, हर काम चाहिए, हर काम टाइम से चाहिए, उतना लेट क्या होता है। तो देखिए जब हम अकेले रहते हैं ना, मैं आपको यहाँ पर ये चीज़ें क्लियर कर देती हूँ। प्रिया जी ने ये कमेंट किया था इसके ऊपर, ये देखिए मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, ऊपर इनकी ऐड चली हुई है, शायद कि इसमें फोकस हो, ये देखिए, ठीक है, ये आपको दिख रहे होंगे। जब इस तरीके के से कमेंट आए हुए हैं तो इन कमेंट्स को आप डिलीट कर सकते हो। आपने इन कमेंट्स को डिलीट नहीं किया और लोगों ने हाईलाइट भी किया है आठ बजे, आठ बज गई तो क्या हो गया, दे तो दिया, मिल तो गया। जब ऐसे ऐसे कमेंट्स आपको लोग कर रहे हैं तो आपको इन चीजों को समझना चाहिए कि वो कहाँ पे इफेक्ट पड़ेगा। और आपका रिश्ता कमेंट से जुड़ता है, कमेंट से ही टूटता है। अगर कमेंट से आपका रिश्ता जुड़ता है ना तो लाख कमेंट आपके ऊपर ही आ जाएंगे कि मनीषा को रिस्पेक्ट दो, मनीषा को प्यार करो, ये करो वो करो। कमेंट्स मैटर नहीं करते हैं, कमेंट्स का हवा बना रखा होता है, पता है आपको, ये चीजें हैं। तो अब आप लोगों को क्या लगता है ये तो अब आप ही जाने, क्योंकि मैंने जो, मुझे जो लगा वो मैंने आपको बता दिया। रही बात टिकट वाली बात को क्लियर करने की, तो वो मैं यहाँ पर क्लियर कर देती हूँ। आंटी जी ने अपने बेटे से कहा, बड़े बेटे से कहा कि मुझे टिकट करवा दो, ठीक है, अमित किट्टो के यहाँ जाने के लिए। उन्होंने कहा कि डॉलर पे डॉलर आ रहे हैं, अपने डॉलर अपने, और हम सौ रुपये, हम सौ रुपये कमा रहे हैं तो हमारे सौ रुपये में भी हिस्सा चाहिए। तो मतलब जो टर्न था वो यही सब चीजें थी। और इसके ऊपर क्या होता है, जब प्रिंस आते हैं और प्रिंस की वीडियोस पे यही सब चीजों के कमेंट्स जाते हैं जिसमें प्रिंस बोलते हैं कि माँ बेटे की जोड़ी टूट गई। आंटी जी ने अपने ब्लॉग चैनल पर ये चीजें बोली हैं, अपने हस्बैंड से पूछी अंकल जी से कि क्या ऐसा हो सकता है, माँ बेटे की जोड़ी टूट सकती है? मरते दम तक नहीं टूट सकती। माँ चाहे बेटा सचिन हो चाहे प्रिंस हो, वो आपके लिए क्या है ये आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। ये ऑडियंस के कहने से कुछ होने वाला नहीं है। आपका रिश्ता नीट एंड क्लीन है, बट सब जानते हैं। थोड़ा सा आ, आंटी जी ने हंसी मजाक के तौर पे एक बेटे के हक, एक माँ के हक से अपने बेटे से कहा, पर बेटे ने उस चीज को कैसे ट्रोल किया ये किसी ने नहीं किया जज, पर माँ ने ऐसे कहा और उस चीज को ऐसे हुआ। आप सही से भी उस चीज को देख सकते हैं पर नहीं देखेंगे। जब तक आप controversy वाली निगाहों से देखेंगे तो आपको सब चीजें controversy वाली निगाह से दिखती है। मैं ये चीजें नहीं है कि मैं आंटी के हमेशा से उसमें रहती हूँ, जैसी आंटी की वीडियोस मैं देखती हूँ, क्योंकि मैं एक इस नजरिए से देखती हूँ, क्योंकि भैया मेरे भी बच्चे हैं, मैं भी एक माँ हूँ। कल को अगर ये सिचुएशन मेरे सामने आती है तो मैं इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करूंगी? कल को मुझे भी सास बनना है, मेरी भी बहू आएगी, मेरे भी जमाई आएंगे, तो क्या मैं इन इन सिचुएशनों को मतलब देखकर मैं आगे इन चीजों काम करूंगी? ऐसा कुछ नहीं होता। सामने वाले को बोलने से पहले अपने ऊपर उन चीजों को सोचना पड़ता है, तब हम किसी के लिए बोल पाते हैं।
तो सोच सोच का फर्क हो जाता है यहाँ पर। आपकी क्या राय है, क्या सच में आंटी जी ने ये सब चीजें मनीषा को गिल्टी फील कराने के लिए कहा था, या फिर आंटी ने ये सब चीजें एक व्लॉग में जो अपने व्यूअर्स के साथ बात शेयर करनी थी वो बात आंटी ने कही थी? आपकी क्या राय है इसके पीछे कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद कीजिएगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। बेल आइकन ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा इसी तरीके की नई वीडियोस देखने के लिए।